नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, अक्टूबर के महीने में और dhanu rashi के लिए ये अक्टूबर का महीना कैसा रहने वाला है, क्या-क्या सावधानियां हमको बरतनी चाहिए और क्या-क्या उपाय हम कर सकते हैं। देखिए, बृहस्पति और राहु गुरु चांडाल योग बना करके पंचम स्थान में आपके जो है विद्यमान हैं। तो जिनके बच्चा होने वाला हो उनको थोड़ा सा संभल जाना चाहिए और राहु का दान करना चाहिए, अन्यथा कोई विकृति हो सकती है। पढ़ने वाले हैं उनका मन वहाँ से उचाट होगा, पढ़ाई में मन नहीं लगेगा, आलस्य ज़्यादा आएगा, प्रमाद ज़्यादा आएगा। तो इसके लिए वही राहु का दान आपको करना चाहिए। काले उड़द शनिवार के दिन आपको दान करने चाहिए और बृहस्पति के लिए आपको केसर का तिलक जो है लगा करके रहना चाहिए, जिससे कि आपका पढ़ाई में मन लगे और ये महीना आपका अच्छा गुजर जाए। शनि आपके तृतीय स्थान में कहीं ना कहीं जीत जरूर दिलाएंगे, विजय जरूर दिलाएंगे। कोई अच्छे मित्र आपको प्राप्त हो सकते हैं, भाइयों से सहयोग आपको प्राप्त हो सकता है, सुख आपको प्राप्त हो सकता है। लेकिन शनि की तृतीय दृष्टि विद्या के स्थान पर ही जा रही है। फिर मैं कह रहा हूं कि आपको लापरवाही नहीं बरतनी है, क्योंकि शनि भी आपके लिए विपरीत फलदायी है। दूसरे नंबर पर शनि की नवम दृष्टि, नवम स्थान के ऊपर दृष्टि जा रही है और द्वादश स्थान के ऊपर दृष्टि जा रही है। तो भाग्य में बनने वाले जितने जो काम होते हैं उनके अंदर वो रुकावट पैदा करते हैं, इसलिए इसका जो है आपको ध्यान रखना चाहिए। सूर्य आपके पूरे महीने में अच्छा ही फल देंगे। 17 तारीख को सूर्य जो है परिवर्तन होगा, लेकिन वो जो है तुला राशि में जाएंगे। जिनका भी जन्म 17 अक्टूबर से लेकर के 15 नवंबर के बीच का है, उनको कार्तिक शांति इस समय पर करनी चाहिए, जिससे कि सूर्य का विशेष फल आपको प्राप्त हो सके। अब मैं दैनिक राशिफल आपको देने का प्रयास कर रहा हूं। तो दैनिक राशिफल के अंदर 1-2 तारीख ये आपके लिए अच्छी है, चाहे आप पढ़ने वाले हैं, चाहे आप नौकरी वाले हैं, चाहे आप कंपटीशन करने वाले हैं, चाहे कहीं पर जो है आपका आ, किसी से मुलाकात होने का समय है या कोई इंटरव्यू है, उसके अंदर आपको सफलता मिलेगी। 3-4 तारीख आपको संभल करके चलना होगा, कोई दुश्मनी हो सकती है, किसी के साथ वाद विवाद हो सकता है। लेकिन 5, 6, 7 तारीख ये आपके लिए सुंदर अच्छा परिणाम देने वाले हैं। इसमें पति पत्नी के बीच बहुत अच्छा रहेगा और प्रेमी और प्रेयसी के बीच बहुत अच्छा रहेगा और साझेदारों के बीच अच्छा रहेगा। व्यापार आपका सुचारू रूप से चलता रहेगा। 8-9 तारीख इसके अंदर आपको थोड़ा सा सावधान रहना होगा क्योंकि आपके स्वास्थ्य में गिरावट आ सकती है, तो उसके लिए दूध और चावल का जो है दान आपको करना चाहिए। इसके साथ ही 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 तारीख यहाँ तक का समय आपका ये 8 दिन का समय है। ये आठों दिन लगातार आपके नए से नए अच्छे परिणाम आपके सामने आते रहेंगे। कोई लंबी दूरी की यात्रा भी हो सकती है, धार्मिक आयोजन घर के अंदर हो सकता है, राज्य नेताओं से लाभ हो सकता है, राज्य कृपा प्राप्त हो सकती है और अच्छे उच्च अधिकारियों से आपको लाभ हो सकता है या आपका रुका हुआ कार्य जो है वो संपन्न हो सकता है। पिता की कृपा आपको प्राप्त होगी। इसके आगे 18-19 तारीख, इसमें धन को बचा के रखना, कहीं भी इन्वेस्टमेंट ना करें, देन लेन ना करें, अन्यथा नुकसान जो है आपको हो सकता है। बाकी 20, 21, 22, 23, 24, 25 तारीख तक आपका मार्ग खुला हुआ है। बहुत अच्छे आनंद का समय जो है इसमें गुजरने वाला है। लाभ भी आपको अच्छा होगा। अच्छे कोई सुखद समाचार, कोई उन्नति के समाचार, कोई मांगलिक समाचार आपको जो है प्राप्त हो सकते हैं। घर के अंदर कोई मंगल उत्सव जो है आपका आपके घर में मनाया जा सकता है। तो 25 तारीख के बाद का जो समय है, 26-27 तारीख, उसके अंदर थोड़ी सी मन में चिंताएं रहेंगी। बाकी 28-29 तारीख इंटरव्यू वालों के लिए और परीक्षा वालों के लिए, पढ़ने वालों के लिए बहुत अच्छा होगा। 30-31 तारीख में आपको अपने व्यवहार को शुद्ध रखना होगा, वाणी को शुद्ध रखना होगा, किसी के साथ वाद विवाद हो सकता है। बाकी ये हमने आपको जानकारियाँ दी। बाकी जानकारियों के लिए आपको जो है इन नंबरों पर संपर्क करके, कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के, कार्यालय की सेवाएं अर्पण करके और आप जो भी आपकी समस्या है उसका समाधान आप प्राप्त करके लाभ उठा सकते हैं। नमस्कार।
हमारे यहाँ वैदिक ब्राह्मणों के द्वारा सभी प्रकार के पूजा पाठ, कर्मकांड, संगीत में विवाह, गृह क्लेश, काल सर्प दोष, व्यापार में रुकावट व नवग्रहों की पूजा आदि कराई जाती है। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. दैवज्ञ सच्चिदानंद वशिष्ठ जी से वास्तु, ज्योतिष, वैदिक अनुष्ठान, पूजा पाठ, महामृत्युंजय पाठ, शतचंडी पाठ, बगुलामुखी पाठ, भैरव अनुष्ठान आदि।
राशि रत्न, रुद्राक्ष, कवच आदि हेतु संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. हमारी वेबसाइट है W W W dot Shree Vashishth dot com.